नमस्ते सर।
नमस्कार। नमस्कार बच्चों, आप सबको। मैं हेम राय साहू, शिक्षक, शासकीय पूर्व माध्यमिक विद्यालय खोला, विकासखंड अभनपुर, जिला रायपुर से हूँ मैं। एस के माध्यम से पढ़ई तुम्हार द्वार के अंतर्गत राज्य स्तरीय ऑनलाइन क्लास के लिए कक्षा छठवीं का मैथ्स से लेकर आया हूँ। आज हम कक्षा छठवीं मैथ्स में गणित में अध्याय तीन रेखाखंड का अध्ययन करेंगे। रेखाखंड का अध्ययन करेंगे। तो रेखाखंड पढ़ने से पहले कुछ बेसिक परिभाषाओं को पहले समझ लेते हैं। उसके बाद में हम उससे संबंधित सवाल हल करेंगे, प्रश्न हल करेंगे और एक जो समस्याएँ होगी उसको आपस में सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम बिंदु पर चर्चा करते हैं कि वाकई में बिंदु क्या है। बिंदु। बिंदु जो है, बिंदु एक ऐसी आकृति होती है जिसकी खुद की लंबाई, चौड़ाई या मोटाई नहीं होता है, सिर्फ़ उसका एक अस्तित्व होता है। बिंदु कहने का मतलब यह है कि ये किसी एक निश्चित स्थान, एकदम निश्चित स्थान को व्यक्त करता है, मतलब स्थिति को दिखाता है, उसे बिंदु कहते हैं। गणित में बिंदु का बहुत ही बड़ा महत्व है। गणित में और खासकर रेखा गणित में रेखाखंड पढ़ने के लिए बिंदु का बहुत ही विशेष स्थान है। बिंदु को प्रदर्शित करने के लिए, क्योंकि बहुत छोटा होता है, तो प्रदर्शित करने के लिए इसके लिए हम अंग्रेजी के वर्णमाला ए बी सी डी या जो भी हो, 26 अक्षरों में से कोई भी अक्षरों का हम प्रयोग कर सकते हैं। दूसरी चीज होती है आगे सरल रेखा। हाँ, सरल रेखा ऐसी सीधी ऐसी सीधी रेखाएँ होती है जिसका कोई निश्चित किनारा नहीं होता है। ऐसी सीधी रेखा जिसका कोई निश्चित किनारा नहीं होता है।
निश्चित किनारा नहीं होता है। उसे सरल रेखा कहते हैं। इसका मतलब यह है कि सरल रेखा का कोई निश्चित किनारा नहीं है, मतलब इसको नापा नहीं जा सकता, असीमित है, निश्चित नहीं होता है, किनारा का निश्चित नहीं होता है। इसे हम माप भी नहीं सकते क्योंकि इसकी किनारा ही निश्चित नहीं है, लंबाई ही निश्चित नहीं है, इसको मापन नहीं किया जा सकता। इसको सिर्फ हम दिखाने के लिए एक रेखा में दोनों तरफ तीर का निशान लगा देते हैं। ये इस प्रकार से अगर रेखा मिले जिसमें दोनों तरफ का तीर का निशान है, इसका मतलब वो सरल रेखा है। सरल रेखा को इसी प्रकार से हम प्रदर्शित करते हैं। सरल रेखा के लिए प्रदर्शित करने के लिए सामने में अंग्रेजी के कोई छोटे अक्षरों का प्रयोग करते हैं, सिंगल अक्षर का प्रयोग करते हैं। इससे ये निश्चित होता है कि ये एल जो है एक सरल रेखा है। सरल रेखा का दोनों ओर कोई अंतिम बिंदु नहीं होता है। सरल रेखा की लंबाई अनंत होती है और सरल रेखा क्योंकि कोई अंतिम बिंदु नहीं होता है, इसको कॉपी में सिर्फ व्यक्त करने के लिए एक लाइन, लाइन के ऊपर दोनों तरफ तीर का निशान का प्रयोग करते हैं। दूसरी चीज आ जाते हैं किरण। किरण किसी बिंदु से प्रारंभ होने वाली ऐसी रेखाएं होती है जिसका प्रारंभ बिंदु तो निश्चित होता है, किसी एक स्रोत से निकलती है, लेकिन उसका अंतिम बिंदु निश्चित नहीं होता है, उसे हम किरण कहते हैं। जैसे आप सामान्य देख लेते हैं, टार्च का लाइट ले लीजिए। टार्च हम चालू करते हैं तो प्रकाश निकलती है। कहाँ से निकलती है? टार्च से निकलती है। तो टार्च जो है हमारा प्रारंभिक बिंदु हो गया, लेकिन उससे निकलने वाले प्रकाश की किरणें किरणें कहाँ तक जाती है निश्चित नहीं है। अर्थात इसलिए टार्च के प्रकाश हो या सूर्य के प्रकाश को हो, उसको हम किरण कहते हैं। किरण जिसका प्रारंभिक बिंदु निश्चित होता है। लेकिन अंतिम निश्चित नहीं होता है, उसे किरण कहते हैं।
इसका संकेत में चिन्ह हो जाएगा। ये इस प्रकार से रेखा रहेगा। इसका प्रारंभ बिंदु निश्चित है। इसका हम चूँकि बिंदु निश्चित है तो और बिंदु का कोई नाम देते हैं हम अंग्रेजी के अक्षरों से, तो कोई भी नाम दे देंगे, ये हमारा ओ हो गया प्रारंभिक बिंदु। और उसका अंतिम बिंदु निश्चित नहीं होता है, इसलिए उस साइड हम तीर का निशान लगाते हैं। तीर का निशान लगाते हैं, इससे स्पष्ट होता है कि ये बिंदु इस प्रकार से देखते हैं जिसमें एक बिंदु निश्चित है लेकिन दूसरा साइड में तीर का निशान लगा हुआ है तो वो किरण है। किरण भी बहुत कुछ सरल रेखा के समान गुण होती है। दोनों में सिर्फ अंतर एक ही होता है कि सरल रेखा का दोनों बिंदु निश्चित नहीं होता है और किरण का एक बिंदु निश्चित होता है और दूसरा बिंदु निश्चित नहीं होता है। किरण का संकेत इस प्रकार से होगा, प्रारंभिक बिंदु निश्चित होता है, इसको ओ से व्यक्त करेंगे और दूसरे साइड को हम आ, तीर के निशान से व्यक्त करेंगे। किरण को भी नापा नहीं जा सकता, उसकी भी लंबाई अनंत होती है। किरण कॉपी में प्रदर्शित करने के लिए एक बिंदु ओ लेते हैं, दूसरे साइड में हम तीर का निशान लगाते हैं। इस प्रकार से आगे देखते हैं। रेखाखंड, ये हमारा प्रमुख आज का टॉपिक है जिस पे हमें विस्तार से चर्चा करना है, वो है रेखाखंड। रेखाखंड किसे कहते हैं? रेखाखंड दो बिंदुओं से घिरे हुई रेखा के खंड को, मतलब ये कि ये एक सरल रेखा है, उस सरल रेखा में कोई भी दो बिंदु है, ये सरल रेखा हो गया। सरल रेखा पर कोई दो बिंदु का अगर हम निर्धारण कर देते हैं और इन दोनों बिंदुओं के बीच में जो रेखा आता है उसको हम रेखाखंड कहते हैं। दूसरे रूप में हम ये बोल सकते हैं कि दो बिंदुओं से घिरे हुए आकृति को रेखाखंड कहते हैं, या दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को रेखाखंड कहते हैं। इस प्रकार से ये रेखाखंड होता है। रेखाखंड का हम अपने आसपास बहुत सारा उदाहरण देख सकते हैं। रेखाखंड के लिए हम बहुत कुछ देख सकते हैं, जैसे आप पुस्तक ही हैं या ये स्केल है, स्केल का ये कॉर्नर है, ये कोर, ये भी एक सरल रेखा को व्यक्त करता है, सॉरी रेखाखंड को व्यक्त करता है। ये भी एक रेखाखंड है। इस साइड भी लेंगे तो ये रेखाखंड है। रेखाखंड हम अपने आसपास देखना चाहें तो बहुत सारा मिल जाता है, बहुत सारा उदाहरण मिल जाता है।
रेखाखंड को प्रदर्शित करने के लिए इस प्रकार से एक रेखा रहेगा, उसके ऊपर में हम दोनों बिंदु, नीचे में दोनों बिंदुओं को लिख देते हैं। जैसे ये ए बी लिखा हुआ है, ऊपर में सीधा लाइन है, मतलब ये शो करता है कि एक रेखाखंड है जिसका एक बिंदु ए है और दूसरा बिंदु बी है। यहाँ तक समझ में आ गया बच्चों? ये रेखाखंड को ही समझना बहुत महत्वपूर्ण है। सामान्य में सबको लगता है कि रेखाखंड जो है बहुत सरल है, तो ऐसी आकृति जो जो किसी एक निश्चित बिंदु से प्रारंभ होकर दूसरे निश्चित बिंदु पर खत्म हो जाए, वही रेखाखंड कहलाता है। ये इसका हम दूसरा नाम दे सकते हैं, ये हो गया पी। इसका संकेत होगा, संकेत ये ओ पी ऊपर में सीधा लाइन, मतलब ये रेखाखंड है। ऐसे सीधी लाइन का प्रयोग नहीं करेंगे तो हम शब्दों में भी लिख सकते हैं कि ये रेखाखंड है। अब रेखाखंड से रेखाखंड को तुलना कैसे करेंगे? हमारे पास बहुत सारा रेखाखंड है, रेखाखंड को मापते कैसे हैं, मापने का क्या-क्या तरीका है? तो हमारे पास यहाँ पर रेखाखंडों के मापन में तीन तरीकाएं हैं। पहला है अवलोकन। अवलोकन से भी हम रेखाखंडों की माप कर सकते हैं। ध्यान रखें, जैसे हमारे पास ये दो रेखाखंड है, एक रेखाखंड ये हो गया ए बी और ये दूसरा रेखाखंड है हमारे पास बी सी। इन रेखाखंडों में हमको अवलोकन से बताना है। अवलोकन मतलब देख के बताना है ये कौन सी रेखाखंड बड़ी है और कौन सी रेखाखंड छोटी है। तो ये अवलोकन विधि में हम सिर्फ इतना ही बता सकते हैं कि रेखाखंड ए बी जो है छोटी है और रेखाखंड सी डी जो है बड़ी है, लेकिन हम ये नहीं बता सकते कि ए बी जो है कितना छोटी है और सी डी रेखाखंड जो है कितना बड़ी है। ठीक से नहीं बता सकते। हम खाली ये बता सकते हैं अवलोकन से कि रेखाखंड सी डी बड़ी है और रेखाखंड ए बी छोटी है। अवलोकन मतलब सीधा सीधा हमको देख के तुरंत उत्तर देना है, खाली बड़ा या छोटा, बड़ी या छोटी में उत्तर देना है। तो ये अवलोकन विधि होता है। इस विधि में जैसे आप लोग भी अवलोकन विधि से देख के बता सकते हैं। जैसे एक सवाल यहाँ पर दे दिया मैं, ये पी क्यू है, ये आर एस है। ये रेखाखंड देख के बताइए, इसमें से कौन सी रेखाखंड जो है बड़ी है और कौन सी रेखाखंड छोटी है। अवलोकन से हम बता सकते हैं कि रेखाखंड आर एस बड़ी है और रेखाखंड पी क्यू छोटी है। इसमें हम सिर्फ़ बड़े और छोटे को ही बता सकते हैं। रेखाखंड के मापन की दूसरी और सबसे अच्छी विधि है स्केल से मापन। स्केल से, स्केल की सहायता से, स्केल की सहायता से सहायता से, स्केल की सहायता से हम रेखाखंड को नापते हैं। इसके लिए एक रेखाखंड है, कोई रेखाखंड इस प्रकार से है, इसको हमको स्केल से नापना है। ये रेखाखंड है, इसका कोई नाम दे देते हैं ए और दूसरे बिंदु हो गया बी। यहाँ पर नापने में बहुत सारे बच्चे बहुत सारे गलती कर देते हैं। किसी को नापने के लिए कहा जाए तो स्केल रखने में ही त्रुटि होती है। तो स्केल हमको कैसा रखना चाहिए? रेखाखंड को कभी भी नापते हैं तो स्केल का ये शून्य वाला भाग है, शून्य भाग हमारे प्रथम बिंदु से आना चाहिए, रेखाखंड के पहली बिंदु के पहली बिंदु से मिला के रखें। तो इसको हम नापते हैं, देखते हैं। ये देखिए हमारा स्केल का ये ज़ीरो वाला भाग है और रेखाखंड का प्रथम बिंदु से मिला हुआ है। अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, लाइन से पढ़ते हुए बढ़ेंगे ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये देखिए शून्य है, शून्य के बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ और इसके बाद दस में पूरा पूरा नहीं गया है। तो हम नौ के बाद देखते हैं कि कितने छोटी लाइन को ये कवर कर रहा है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये छः, छः छोटी लाइन में गया तो इसका मतलब इसका लंबाई हो जाएगा नौ दशमलव छः सेंटीमीटर। स्केल में देखेंगे हर सेंटीमीटर के बीच में दस छोटी छोटी लाइनें हैं। एक एक छोटी लाइन को एक एक मिलीमीटर है। हम सेंटीमीटर में एक एक पॉइंट को हम दशमलव में लिखेंगे। जैसे यहाँ पर नौ पूरा आया, उसके बाद छह छोटी लाइन को कवर किया तो ये हो जाएगा नौ दशमलव छः सेंटीमीटर। इस प्रकार से हम स्केल की सहायता से नाप सकते हैं। और एक और बढ़िया विधि है, ये दूसरा विधि हो गया था। तीसरा विधि है डिवाइडर की सहायता से।
डिवाइडर से मापनम। ये हमारे पास ये इस प्रकार से एक रेखाखंड है, पी क्यू है, दूसरा रेखाखंड है आर एस। तो डिवाइडर से हम कैसे नापते हैं ये देखिए। डिवाइडर से नापेंगे तो ये डिवाइडर पहले लेंगे, डिवाइडर में फिर इस डिवाइडर की सहायता से रेखाखंडों को नापेंगे। डिवाइडर का एक नुकीला भाग रेखाखंड के पहले बिंदु पे रखेंगे और दूसरा नुकीला भाग को रेखाखंड के दूसरे बिंदु पे रखेंगे। ये इस प्रकार से हम रख लिए। ध्यान रहे कि फिक्स दोनों बिंदुओं पर दोनों नुकीले भाग रहना चाहिए। अब इसको रखने के बाद इसको फिक्स कर दीजिए, लॉक कर दीजिए, ये कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब इसको उठा के हम स्केल पे रख के देखेंगे कि कहाँ पे आता है। इसका एक नुकीला भाग को ये इस प्रकार से जीरो में, ये जीरो में रखेंगे और दूसरा नुकीला भाग देखते हैं कि स्केल के कौन से रीडिंग को टच कर रहा है, कौन से पॉइंट में आ रहा है, कौन से पैमाना में आ रहा है ये। तो ये शून्य में रख दिए। तो दूसरा वाला आ रहा है पाँच, पाँच के बाद में छोटी लाइन गिनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः तक आ रहा है। पाँच पूरा पूरा गया और उसके बाद छठवा लाइन में आके टच हो रहा है। तो इसको लिखेंगे हम, ये इसकी लंबाई आ गया पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर। ये आप लोग भी अपने कॉपी में भी तुरंत बना के देख सकते हो। कभी भी ऐसे मैथ्स का क्लास होता है तो कॉपी पेन निकाल के ही बैठना चाहिए, खाली मोबाइल से नहीं। कम से कम ऐसा कुछ सवाल रहे तुरंत बना बना के देख सकते हैं। कहीं पे अगर समझ भी ना आए तो तुरंत माइक चालू करके पूछ सकते हैं, पूछना चाहिए। दूसरा देखिए, दूसरा को भी एक बार नाप के देख लेते हैं, एक बार और अच्छे से देखेंगे। ये डिवाइडर लेंगे, डिवाइडर का एक किनारा पहले बिंदु P में रखेंगे और दूसरा इसका नुकीला भाग को दूसरा बिंदु Q में रखेंगे। ये फिक्स रखा गया, ये दिख रहा होगा ये, ठीक। अब इसको उठा के अब स्केल पे रखेंगे। स्केल में भी हम ऐसा इसमें रख के दिखा देते हैं, ज़्यादा अच्छे से दिखेगा ये। अब आप लोग खुद देखिए, ये इसको जीरो में रख दिए। अब ये कहाँ टकरा रहा है, कहाँ टच कर रहा है, ये देखिए, एक दो तीन चार पाँच, पाँच के बाद में ये बड़ी जो मोटा लाइन है गिनेंगे छोटा वाला में, एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये आ गया पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर।
ये इस प्रकार से हम डिवाइडर से नापते हैं। आपके पास अगर बना हुआ पुस्तक में या कहीं प्रश्न में रेखाखंड है तो उसको नापना है तो नापने के लिए सबसे बढ़िया तरीका है डिवाइडर से भी नाप सकते हैं, स्केल से भी। डिवाइडर से नापने में ये सुविधा होगी कि आप डिवाइडर को लीजिए और दोनों बिंदुओं पर दोनों निकलों के रखेंगे और स्केल के पास ला के स्केल के पैमाना में मिला के देखेंगे कि कहाँ तक आ रहा है। तो जो जिस पैमाना पे जिस पैमाना पे आएगा ये, जिस रीडिंग पे आएगा, उतना ही उसकी दूरी बन जाएगा, लंबाई बन जाएगा। आगे इसी प्रकार से एक आध इससे संबंधित सवाल देखते हैं। जैसे ज़्यादातर सवाल आता है कि इतने सेंटीमीटर का रेखाखंड खींचिए। पहला सवाल, प्रश्न पहला बना लेते हैं। एक रेखाखंड खींचिए, रेखाखंड खींचिए जिसकी लंबाई जिसकी लंबाई आठ दशमलव चार सेंटीमीटर है। ये अब यहाँ पर हम दोनों ही विधि से सवाल बताते हैं। वैसे परीक्षा वगैरह में कभी भी प्रश्न आता है तो कोई भी एक विधि से बनाइए। पहली विधि है हम स्केल की सहायता से बनाएंगे। स्केल की सहायता से भी हम दो प्रकार से बना सकते हैं, एक सरल रेखा बनाकर और एक दूसरा है सीधा सीधा रेखाखंड। अब सरल रेखा में कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले हम स्केल रखेंगे और एक लंबी सरल रेखा खींचेंगे। ये लंबी सरल रेखा खींच लिए। इस लंबी सरल रेखा में ये प्रारंभ में एक बिंदु ले लीजिए, एक से नाम दे दीजिए, कोई भी नाम दे सकते हैं अपने स्वेच्छा से। अब आठ दशमलव चार सेंटीमीटर का रेखाखंड खींचना है। हमारे पास दो तरीका है। पहले तरीका तो हम सीधा सीधा स्केल रख लेंगे, ये स्केल इस प्रकार से रखेंगे, ये रख दिए स्केल। अब हम आठ दशमलव चार तक पढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। ये हो गया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ के बाद चार छोटी लाइन गिनना है, एक दो तीन और ये चार, ये यहाँ पर आ गया। ये इस प्रकार से ये हमारा दूसरा बिंदु मिल गया वाई। तो ये हमको मिला एक सवाई आठ दशमलव चार सेंटीमीटर का रेखाखंड। ये एक पहली तरीका हो गया। दूसरा तरीका हम सीधा सीधा रेखाखंड ही बना सकते हैं। रेखाखंड कैसे बनाएंगे, यहाँ पर स्केल रखेंगे, जीरो में यहाँ पर एक बिंदु लेंगे ये, और इधर आठ दशमलव चार, आठ दशमलव चार ये हो गया, आठ हो गया, एक दो तीन चार, यहाँ तक दूसरा बिंदु लगा लिए। अब दोनों बिंदुओं फिर मिला दो, ये ये। इसका नाम जैसे P दे दिए, इसका नाम हमने क्या दे दिया? Q दे दिया। तो ये हो गया आठ दशमलव चार सेंटीमीटर। एक दूसरा तरीका है, रेखाखंड वही है, बनाने का हमारा तरीका अलग है। एक को हमने सीधा सरल रेखा से बना दिया और दूसरे को हम सीधा सीधा रेखाखंड बनाएंगे। सरल रेखा बनाएंगे तो सबसे पहले एक लंबी रेखा खींच लेंगे। लंबी रेखा के बीच में कहीं पर हम एक बिंदु लेंगे, उस बिंदु पर स्केल रख के जितना नाप दिया गया है, जैसे इसमें आठ दशमलव चार है तो आठ दशमलव चार की लंबाई तक हम टच करेंगे। जहाँ पे आठ दशमलव चार आएगा वहाँ पर दूसरा बिंदु बन जाएगा, उसको हम दूसरा बिंदु का नाम दे देंगे, वाई दे दिए। दूसरा तरीका है, सीधा एक बिंदु बना लीजिए और आठ दशमलव चार में नाप के दूसरा बिंदु ले लीजिए और दोनों को मिला दीजिए। ये दूसरा विधि जो है डिवाइडर वाला भी विधि है, सेम डिवाइडर से भी हम इसको बना सकते हैं। इसमें हम डिवाइडर का एक किनारा को ये इस प्रकार से लेंगे, इसमें अच्छा से दिखेगा, ये ये जीरो ले लिए। अब आठ दशमलव चार इसको आगे बढ़ाएंगे, ये आ गया, ये इस प्रकार से। अब फिर इसको उठा के ऐसा ये निशान लगा देंगे कॉपी में, दोनों ये जो दोनों नोक है, दोनों नोक के पास में कॉपी में और बढ़िया बनेगा, इसमें थोड़ा स्लिप हो जाता है कॉपी में, चूँकि नोक गड़ता है ये। फिर दोनों बिंदुओं को मिला दीजिए, फिर हमको एक सरल रेखा बन जाएगा। तो इस प्रकार से सरल रेखा बनाना बन, बनेगा वही सरल रेखा, तरीका अलग-अलग है, जो तरीका अच्छा लगे उस तरीका से आप सरल रेखा बनाइए। इस प्रकार से हम सरल रेखा खींच सकते हैं। ये यहाँ तक समझ में आ गया होगा खड़ा सरल रेखा। दूसरा प्रश्न ये बनता है कि एक ही सरल रेखा में हमको छोटे-छोटे दो तीन सरल रेखा खींचना होता है। सरल रेखा एक ही रहेगा, इसके अंदर में हमको और छोटा-छोटा दो सरल रेखा का निर्धारण करना होगा। एक प्रश्न ले लेते हैं, तो इस प्रश्न के आधार पर उसको भी समझते हैं। एक ही सरल, एक ही सरल रेखा में, एक ही एक ही सरल रेखा में तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर का रेखाखंड खींचिए, रेखाखंड खींचिए।
ये एक ही सरल रेखा के अंदर तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर का रेखाखंड खींचिए। तो इसके लिए हमको सबसे पहले सरल रेखा खींचना होगा। सरल रेखा खींचने के लिए स्केल लीजिए और फुल पूरे पूरे स्केल भर एक लाइन खींच देते हैं, एक रेखा खींच देते हैं। क्योंकि ये सरल रेखा है, इसलिए इसके दोनों तरफ़ तीर का निशान लगा देते हैं। ये इसके अंदर हमको तीन सरल रेखा तीन रेखाखंड खींचेंगे। ये सरल रेखा है, सरल रेखा के अंतर्गत तीन रेखाखंड खींचेंगे। तो शुरुआत में एक छोटा सा बिंदु ले लेते हैं। ये जैसे बिंदु ले लिए, इस बिंदु का नाम हमने दे दिया, ए दे दिया। अब यहाँ पर डिवाइडर में ज़्यादा सुविधा होगा तो ये इस प्रकार से डिवाइडर लीजिए और डिवाइडर में तीन सेंटीमीटर पहले देखेंगे। ये यहाँ पर एक ज़ीरो में रखा गया, ज़ीरो में तीन सेंटीमीटर देखिए, ये तीन में आ गया, आ गया तीन में। अब इसको फिक्स कर लीजिए। फिर इसको जो बिंदु रखे बनाए हैं शुरुआत में सरल रेखा में, उसके पहले बिंदु पे इसके पहले नोक को रखिए, दूसरा नोक जहाँ पे आता है वहाँ पर छोटा सा निशान लगा देते हैं। ये इसको कोई नाम नहीं देंगे अभी, वैसे नाम देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब उसके बाद दूसरा नाप देखेंगे, दूसरा नाप चार सेंटीमीटर दिया है। फिर हम डिवाइडर लें, डिवाइडर लेके इसका एक नुकीला भाग ज़ीरो में रखेंगे और दूसरा नुकीला भाग को हम चार पे लाएँगे। ये हो गया चार पे आ गया, ये चार सेंटीमीटर नपा गया, चार सेंटीमीटर ले लिए। फिर इस चार सेंटीमीटर पर जहाँ पर हमको पहली वाली रेखाखंड का दूसरा बिंदु मिला है उस बिंदु पे हम रखेंगे इसके एक नुकीला भाग को, दूसरा नुकीला भाग जहाँ पे आएगा वहाँ पर हम फिर निशान लगा देंगे। फिर अब तीसरा वाला देखेंगे, पाँच सेंटीमीटर का ले लेते हैं। फिर पाँच सेंटीमीटर के लिए फिर वही तरीका अपनाएँगे। ये इस प्रकार से इसका एक पॉइंट ज़ीरो में रखेंगे और दूसरी पॉइंट ले लेंगे, ये दूसरा इसका नुकीला भाग पाँच में आ गया। फिर इसको जो दूसरी रेखाखंड का दूसरा बिंदु मिला है वहाँ पर रख देंगे। हमको इस प्रकार से ये ये आ गया, इसको हम नाम दे देते हैं बी दे देते हैं। इस प्रकार से ये रेखाखंड ए बी जो है ये तीनों रेखाखंड के योग के बराबर है। चाहे तो हम बीच में भी कोई दूसरा नाम दे सकते हैं, ये जैसे एक से दे दिए, वाई दे दिए, लेकिन यहाँ पर लिख देंगे कि ए बी बराबर ये पहली वाला दो सेंटी तीन सेंटीमीटर है, ए एक्स धन एक्स वाई धन वाई बी, ऐसा लिख सकते हैं। या डायरेक्ट अभी लिख देंगे चार तीन सात और पाँच बारह सेंटीमीटर, तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये इस प्रकार से एक सरल रेखा में तीन या तीन से अधिक रेखाखंड खींच सकते हैं। अभी हमने इसको डिवाइडर के सहायता से खींचा, इसको चाहे तो डायरेक्ट स्केल में इस प्रकार से रख के भी ले सकते हैं। शुरुआत तीन सेंटीमीटर में एक निशान लगा दीजिए, फिर स्केल उठाइए, फिर चार सेंटीमीटर के में एक निशान लगाइए, फिर स्केल उठाइए और इसके बाद पाँच सेंटीमीटर में निशान लगा सकते हैं। क्योंकि कॉपी में बनाते हैं तो सबसे बढ़िया डिवाइडर में बनता है। अगला कई बार प्रश्न आता है कि दो या दो से अधिक रेखाखंड दिया रहेगा, प्रश्न में दिया रहता है, उन रेखाखंड को जोड़ के एक रेखाखंड बनाइए। तो एक प्रश्न ले लेते हैं, इसमें दो रेखाखंड है, एक का नाम है पी क्यू और दूसरा रेखाखंड है आर एस। इन रेखाखंड के योग के बराबर एक बड़ी रेखाखंड बनाइए। तरीका वही है, समझ में आ भी गया होगा और कुछ लोग बनाने के भी दिमाग में भी सोच लिए होंगे। तो इसके लिए क्या करेंगे, तो सबसे पहले एक सरल रेखा ले लेते हैं। ज़्यादातर दो या दो से अधिक रेखाखंडों को मिला के बनाना है तो सरल रेखा लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि सरल रेखा की लंबाई निश्चित नहीं होता, जितना भी बढ़ा सकते हैं कम कर सकते हैं, उसके अंदर में हमको रेखाखंड लेना होगा। तो सरल रेखा के अंदर में एक छोटा सा एक कोई पॉइंट ले लेते हैं, एक बिंदु ले लेते हैं, एक से ले लीजिए। आप डिवाइडर का ही प्रयोग करेंगे, नापने में, नापने से ज़्यादा डिवाइडर ज़्यादा बेटर है। तो ये डिवाइडर में आप सीधा रेखाखंड को नापेंगे। डिवाइडर का एक नुकीला भाग भी पहली बिंदु में और दूसरा नुकीला भाग जो है दूसरा बिंदु में इस प्रकार से फिक्स कर दिए, ये बराबर आ गया, दिख रहा होगा ये। अब इसको फिक्स रखेंगे, कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसको पहली बिंदु एक समय रखेंगे और ये इस प्रकार से यहाँ तक आ गया। छोटा सा निशान लगाएंगे, इसको नाम देने की ज़रूरत नहीं है। फिर दूसरी रेखाखंड को इस प्रकार से नापेंगे, ये ये जितना आया है उसको फिक्स रखिए, कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसको पहली रेखाखंड के द्वितीय बिंदु से लेंगे और इस प्रकार से इसमें यहाँ पर निशान लगा देंगे। इसका नाम दे देंगे, अंतिम बिंदु का नाम दे देंगे, वाई दे देंगे। तो ये रेखाखंड एक्स वाई बराबर आ जाएगा। पहली रेखा और दूसरी रेखा को हमने जोड़ के बनाया है, उसके लंबाइयों को जोड़ के बनाया है। ये मतलब रेखाखंड एक्स वाई बराबर रेखाखंड पी क्यू धन रेखाखंड आर एस। इस प्रकार से हम रेखाखंडों को खींचते हैं, सरल रेखा के माध्यम से हो। आगे यहाँ तक समझ में आ गया होगा। कोई अगर दिक्कत है तो बिल्कुल पूछिए। संरेख बिंदु, संरेख बिंदु के बारे में चर्चा करते हैं। संरेख बिंदु हमारे पास दो तीन प्रकार का एक चित्र है, इसके में आप पहले देखिए। ये यहाँ पर तीन बिंदु है, ए, ये पी, क्यू, आर। ए, ये बी हो गया, तीसरा बिंदु यहाँ पर सी है। ये सरल रेखा है, एक्स, वाई और ये जेड। पहली भी, पहली चित्र में देखते हैं, ये पहला नंबर में देखते हैं, ये पहला हो गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा है। हमारे पास तीन कंडीशन है, तीन स्थितियाँ हैं। पहली स्थिति ये है कि एक रेखाखंड है, रेखाखंड में तीन बिंदु है, मतलब दो रेखाखंड है। पहली रेखाखंड पी क्यू है, दूसरा रेखाखंड क्यू आर है, दोनों एक सीध में है। तो अगर ऐसी कोई बिंदु मिलता है जो एक सीध में होता है, उसे संरेख बिंदु कहते हैं। दो या दो से अधिक बिंदु, दो या दो से अधिक बिंदु, अधिक बिंदु, दो या दो से अधिक बिंदु एक सीध पर हो, एक सीध या रेखा बोल सकते हैं, रेखा पर स्थित हो, स्थित हो तो उसे संरेख बिंदु कहते हैं, संरेख बिंदु कहते हैं। ये इस चित्र में हमने देखा कि तीनों बिंदु एक सीध में है या एक रेखा में है, अर्थात ये क्या है, संरेख बिंदु है। इस चित्र में देखिए, इस चित्र में क्या हो रहा है, ए और बी एक सीध में है और सी जो है सीध में नहीं है। ये दोनों एक लाइन में है, इसको आगे भी बढ़ाएँगे तो भी सी नहीं आएगा। इस लाइन को आगे बढ़ाते हैं हम तो कहीं पर भी सी नहीं आ रहा है, सी लाइन से बाहर आ रहा है। तो ऐसी स्थिति में जो होता है, जो सीध में नहीं होता है, उसे असंरेख बिंदु कहेंगे। इसका नाम पड़ जाएगा असंरेख बिंदु, असंरेख बिंदु।
ये। अब आप इसको भी बारे में भी देख सकते हैं। और बिंदु है, सरल रेखा में है। ये क्या होगा? संरेख बिंदु है कि असंरेख बिंदु है? ये भी संरेख बिंदु है, क्योंकि संरेख बिंदु दो या दो से अधिक, दो से अधिक कहना ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि दो में तो निर्धारण होगा ही नहीं। दो से अधिक बिंदु एक सीध पर हो, ये दो से अधिक है, एक सीध पे है, संरेख बिंदु हो गया। ये भी दो से अधिक है लेकिन एक सीध में नहीं है, ये असंरेख बिंदु हो गया। ये चार बिंदु है और चारों एक ही रेखा पे है, सरल रेखा पे है, तो ये भी क्या होगा? संरेख बिंदु होगा। ठीक है, तो ये इस प्रकार से संरेख बिंदु और ये असंरेख बिंदु हो गए। आखिरी दो दो परिभाषा और बचा है, एक है समांतर रेखा और दूसरा है प्रतिच्छेदी रेखा। समांतर रेखा, समांतर रेखा, हाँ, समांतर रेखा जब दो या दो से अधिक सरल रेखा, दो या दो से अधिक सरल रेखा आपस में कभी भी नहीं कटती है, तो ऐसी रेखाओं को समांतर रेखा कहते हैं। दो या दो से अधिक सरल रेखा जो आपस में कभी भी नहीं कटती है उसे सरल रेखा सॉरी समांतर रेखा कहते हैं। ये दो समांतर रेखा ये समांतर रेखा, ये दोनों आगे पीछे जितना भी बढ़ा लो सरल रेखा है, इसकी लंबाई सीमित नहीं होती है, इधर भी बढ़ा लो, दोनों साइड बढ़ा लो, लेकिन ये दोनों आपस में कभी भी नहीं कटेंगे। तो ऐसी रेखाओं को समांतर रेखा कहते हैं। समांतर रेखा की एक प्रमुख विशेषता ये होती है कि प्रत्येक बिंदु पर बीच की दूरी बराबर होता है। यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी, ये यहाँ पर जितना दूरी है उतना ही दूरी हर बिंदु पे रहेगा, हर बिंदु पे समान अंतर रहता है, इसलिए इसको समांतर रेखा कहते हैं। समांतर रेखा की खासियत यह है कि ये कभी भी आपस में नहीं कटेंगे। दूसरा, प्रत्येक बिंदु पर बीच की दूरी समान होती है।
इस समांतर रेखा का दूसरा भी नाम होता है अप्रतिच्छेदी रेखा। इसको हम दूसरा भी नाम देते हैं अप्रतिच्छेदी रेखा, क्योंकि ये कभी भी आगे पीछे बढ़ा लो ये आपस में नहीं कटेंगे, इसलिए इसका दूसरा नाम हो गया है अप्रतिच्छेदी रेखाएं। ये आगे आते हैं, आ, आगे पढ़ लेते हैं प्रतिच्छेदी रेखाएं। नाम से स्पष्ट है कि ये आपस में प्रतिच्छेद करेंगे, कटेंगे। ये एक रेखाखंड हो गया, दूसरा रेखाखंड है, एक उदाहरण हो गया, दूसरा और उदाहरण ले लेते हैं। ये हो गया, सेम हो गया। ये दो उदाहरण ले लेते हैं। ये दूसरा नंबर के उदाहरण में देखेंगे कि दोनों रेखाएं आपस में कट चुका है, मतलब ये प्रतिच्छेदी रेखा है। ऐसी रेखाएं, दो या दो से अधिक रेखाएं जो आपस में कट जाती है या भविष्य में कट सकती है या एक दूसरे के निकट आने का प्रयास करती है, तो ऐसी रेखाओं को प्रतिच्छेदी रेखा कहते हैं। और जिस बिंदु पर यह कटता है उस कटान बिंदु को प्रतिच्छेद बिंदु कहते हैं। जहां पर यह कटता है उस बिंदु को प्रतिच्छेद बिंदु कहते हैं। ये ठीक। अब इस चित्र में देखिए, यहाँ पर तो कटा नहीं है, लेकिन हम इसको प्रतिच्छेदी रेखा कैसे कहेंगे? क्योंकि ये सरल रेखाएं हैं, सरल रेखाएं सीमित नहीं होता, इसको आगे पीछे बढ़ाया जा सकता है। तो हम इसको आगे पीछे बढ़ाएंगे तो निश्चित ही है, इस चित्र से स्पष्ट हो रहा है कि आगे जाके कटेगा। कटेगा मतलब ये कौन सी रेखाएं हो जाएगी? प्रतिच्छेदी रेखा हो जाएगी। इस प्रकार से। और दो सरल रेखाएं कभी भी कटती है तो एक ही बार आपस में कटेगी, इस प्रकार से। और दो किरण में भी ले सकते हैं, दो किरणें एक ही बिंदु से दो या दो से अधिक किरणें निकल सकती हैं। ये कोई एक बिंदु है, इस बिंदु से कई किरणें निकल सकती है, एक से अधिक निकल सकता है। ये पी हो गया, क्यू नाम दे दीजिए, इधर आर दे दीजिए, O R, O Q, O P, ये सभी किरणें हैं। प्रतिच्छेदी में भी एक ही बिंदु पर कई रेखाएं कट सकती हैं। ये इस प्रकार से ये हमारा, इस प्रकार से अगर कटता है तो ऐसे बिंदुओं को संगामी बिंदु भी कहते हैं, प्रतिच्छेद बिंदु भी कहते हैं। इस प्रकार से आज हमने ऑनलाइन क्लास में छठवीं का रेखाखंड का पूरा अध्ययन किए। इसी से संबंधित गृह कार्य आपको डिस्प्ले में दे दिया जाएगा। पूरा करके आप मुझे चाहे व्हाट्सएप से भी बता सकते हैं या हल करके, हाँ व्हाट्सएप से ही ज़्यादा बेटर रहेगा, आप फ़ोन करके भी बता सकते हैं, दिखा सकते हैं। Thank you. और ये जो गृह कार्य दिया गया है इसका आप स्क्रीन शॉट लेके रख लीजिए। इसको हल करके एक दो दिन में आप मुझे व्हाट्सएप के माध्यम से या फ़ोन करके बता सकते हैं, चेक करा सकते हैं। कोई समस्या होगी तो आप पूछ सकते हैं। Thank you. ठीक क्लोज हो गया ना? हाँ। आज पहला दिन सर, बहुत कुछ मन में ही तर्क वितर्क। <laughs> अच्छा हो रहा है क्या सर?